हेलो स्टूडेंट्स, तो देखिए लास्ट क्लास हम लोगों ने अपने चैप्टर इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर डिस्कशन कर लिया था अबाउट कि हम कैसे गैल्वेनिक सेल को रिप्रेजेंट करते हैं और कैसे गैल्वेनिक सेल काम करता है, क्या कैथोड होता है, क्या एनोड होता है और कैसी इनकी वर्किंग होती है। आज हम वहीं से आगे कंटिन्यू करने वाले हैं। ठीक, आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं with the one more important term जिसे हम जानते हैं by the name of electrode potential. Again अभी हम बेसिक टर्म सीखने वाले हैं जो हम इस चैप्टर के अंदर यूज करते रहेंगे। Electrode Potential जिसे हम ई से डिनोट करते हैं, ठीक है। तो Electrode Potential क्या होता है, बहुत आसान सी बात है। अगर हम इसकी डेफिनेशन देखने चलें तो आप देखो, आप मान लो वही गैल्वेनिक सेल का एग्जांपल ले लो, डेनियल सेल का। तो डेनियल सेल में आपने क्या किया था, एक ZnSO4 का सोल्यूशन लिया था, ठीक है। तो ZnSO4 का जो आपने सोल्यूशन यहाँ पे भरा और इसमें जो आपने जिंक इलेक्ट्रोड डाला था, ठीक। तो कोई भी मेटल का इलेक्ट्रोड जब आप उसके इलेक्ट्रोलाइट के एक्वस सोल्यूशन में भरोगे तो दो ही पॉसिबिलिटी है, या तो मेटल का ऑक्सीडेशन हो या फिर मेटल का क्या हो, रिडक्शन हो। तो अगर यहां पर मेटल का ऑक्सीडेशन होता है, मान लो जिंक इस सोल्यूशन के अंदर जाता है, तो बताओ रिएक्शन क्या होगी, Zn solid किसमें कन्वर्ट होगा, Zn2 plus aqueous में, और ये साथ में दो इलेक्ट्रॉन लूज कर जाएगा, कर जाएगा। तो होगा क्या, यहां से इस सोल्यूशन के अंदर Zn2 plus ions आना शुरू हो जाएंगे और जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इस इलेक्ट्रोड के ऊपर इकट्ठा होना शुरू हो जाएंगे। तो थोड़ी ही देर के बाद क्या होगा, ये जो इलेक्ट्रोड है इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा और ये जो सोल्यूशन है इसके ऊपर रिलेटिवली क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो जाएगा। तो इस इलेक्ट्रोड और इस मेटल दोनों पे पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज जनरेट हो गया है। बताओ इन चार्जेस के बीच में कोई ना कोई पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो ये जो पोटेंशियल डिफरेंस इन दोनों चार्जेस के बीच में होगा इसे ही हम लोग क्या बोलते हैं, Electrode Potential बोलते हैं। क्या बोलते हैं, Electrode Potential. आप देखो अगर ये मेटल ऑक्सीडाइज हो रहा है तो मेटल के ऊपर नेगेटिव चार्ज जनरेट हो रहा है और सोल्यूशन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज जनरेट हो रहा है। दो चार्जेस एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में रखे हुए हैं तो ऑब्वियसली उनके बीच में कुछ ना कुछ पोटेंशियल डिफरेंस तो होगा ही होगा। तो ये जो पोटेंशियल डिफरेंस इस इलेक्ट्रोड और इस सोल्यूशन के बीच में जनरेट हुआ उसे हम लोग क्या बोलते हैं, Electrode Potential बोलते हैं। जरूरी नहीं है ऑक्सीडेशन हो, हो सकता है आपने एक मेटल का इलेक्ट्रोड यहां रखा हो, तो एक मेटल है और ये उसी के मेटल के आयंस का एक एक्वस सोल्यूशन है, Mn plus aqueous. तो जब ये रिड्यूस होगा तो देखो इलेक्ट्रॉन गेन करके मेटल क्या होगा, यहाँ पर डिपॉजिट होना शुरू होगा। तो हम ऐसा बोल सकते हैं कि इस इलेक्ट्रोड पे कहीं ना कहीं से इलेक्ट्रॉन सप्लाई हो रहे होंगे, उन इलेक्ट्रॉन्स को कंज्यूम करके ये मेटल की फॉर्म में डिपॉजिट हो रहा है। तो क्योंकि इलेक्ट्रोड से इलेक्ट्रॉन्स कंज्यूम हो रहे हैं, इस पर रिलेटिवली आएगा पॉजिटिव चार्ज, सोल्यूशन पर रिलेटिवली कैसा आएगा, नेगेटिव चार्ज। फिर से इन दोनों के बीच में क्या होगा, एक पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होगा, जिसे हम क्या बोलते हैं, Electrode Potential. तो अगर हम Electrode Potential को सिर्फ डिफाइन करने चलें तो हम सिंपल टर्म्स में क्या डिफाइन कर सकते हैं, it is, it is basically, it is the potential difference, potential difference between an electrode, electrode and, and electrolytic solution, and electrolytic solution. तो एक इलेक्ट्रोड और एक इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Electrode Potential बोलते हैं। ठीक है, डिफाइन हो गया। हम इस सिंगल इलेक्ट्रोड का Electrode Potential पता नहीं कर सकते हैं, सर्किट ही कंप्लीट नहीं है, कैसे पता करेंगे? अगर मैं आपसे बोल दूं कि इन दोनों के बीच पोटेंशियल डिफरेंस बताओ तो वो हम कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो सेकंड पॉइंट आप ध्यान रखें, the electrode potential, the electrode potential of a single electrode, of a single electrode cannot be calculated. तो हम एक सिंगल इलेक्ट्रोड का Electrode Potential कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं।
सर आपकी वीडियो बीच बीच में ब्लर हो जा रही है।
चलिए, तो ये आप ध्यान रखना कि एक इलेक्ट्रोड या एक सिंगल इलेक्ट्रोड का Electrode Potential हम कैलकुलेट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो ये तो बात है Electrode Potential के बारे में कि Electrode Potential क्या होता है। ठीक, अब जैसे Electrode Potential है, हम ऐसे ही एक और टर्म डिफाइन करते हैं, उसे हम बोलते हैं standard electrode potential, standard electrode potential. अच्छा, एक चीज पर आप ध्यान देना कि हम Electrode Potential अभी पता नहीं कर सकते, इसका मतलब हम पता नहीं करेंगे, हम बिल्कुल करेंगे, हम एक तरीका निकालेंगे जिससे हम लोग स्टैंडर्ड Electrode Potential भी पता करेंगे। लेकिन हाँ, अगर आप किसी इलेक्ट्रोड का Electrode Potential मेजर करो, electrode potential measured at, at standard condition, तो ना कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट दिख रहे हैं, ऊपर लिखा है पता नहीं कर सकते और नीचे लिख रहे हैं मेजर्ड एट स्टैंडर्ड कंडीशन, तो बिल्कुल ये तो चैलेंज है, पता नहीं कर सकते, उसको हम ओवरकम करेंगे। तो जब ओवरकम करेंगे उस टाइम पर हम एक टर्म यूज किया करेंगे standard electrode potential. So electrode potential measured at standard condition. तो ये स्टैंडर्ड कंडीशन हम लोग थर्मोडायनेमिक्स में पहले भी सीख चुके हैं। स्टैंडर्ड कंडीशंस क्या होती हैं? स्टैंडर्ड कंडीशंस होती है one bar pressure and a fix temperature. Fix temperature अगर कुछ नहीं दिया है तो इस चैप्टर में आप उसे 25 डिग्री सेल्सियस लेकर चलोगे। And concentration of every species, जब कितनी हो जाएगी, वन मोलर, तो उस कंडीशन को हम लोग क्या बोलते हैं, स्टैंडर्ड कंडीशन। तो अगर इस कंडीशन में आप किसी एलिमेंट का Electrode Potential मेजर कर रहे हो तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसका स्टैंडर्ड Electrode Potential कहते हैं। क्या कहते हैं, स्टैंडर्ड Electrode Potential बोलते हैं। तो दो टर्म मेरे पास आ गए हैं, एक Electrode Potential और दूसरा हो जाएगा हमारे पास स्टैंडर्ड Electrode Potential. चलिए बहुत अच्छी बात है, तो टर्म हमने डिफाइन कर लिए। अब ये जो आपका स्टैंडर्ड Electrode Potential है, स्टैंडर्ड Electrode Potential, ये भी दो तरह का होता है। कितने तरह का होता है, दो तरह का होता है। So this E naught is further classified into two type. एक होता है आपके पास स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल और दूसरा हमारे पास क्या होता है, स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल। तो स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कितना हो गया, इसको हम प्यार से एसआरपी भी बोलते हैं, या फिर हम इसे डिनोट करेंगे ऐसे E naught M N plus changes to M. तो देखो यहाँ रिडक्शन हो रहा है ना, इसलिए हम इसको बोल देंगे SRP, E naught M N plus changes to M N. इसी तरह स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हम इसे एसओपी बोलेंगे, या फिर इसका जो नोटेशन है वो बन जाएगा E naught M changes to M N plus. आप इसे ई नॉट ऑक्सीडेशन भी लिख सकते हो और आप इसे चाहो तो ई नॉट रिडक्शन भी लिख सकते हो। तो दो तरह के आपके पास स्टैंडर्ड Electrode Potential होते हैं, एक स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल होता है, एक स्टैंडर्ड ऑक्सीडेशन पोटेंशियल होता है। तो ऑब्वियसली रिडक्शन को डिनोट करेगा और ये ऑक्सीडेशन को डिनोट करेगा। एक और चीज आप ध्यान रखना, किसी भी एक गिवन एलिमेंट के लिए, for a given element, for a given element E naught या सिंपल ऐसे लिख लो एस आर पी जो होता है वो माइनस ऑफ एसओपी होता है। यानी आपको अगर एक एलिमेंट का एसआरपी पता है तो उसका माइनस साइन लगा दो, आपको उसका क्या मिल जाएगा, एसओपी। ध्यान से देखना, जैसे मैं आपसे बोलूं E naught Z N two plus changes to Z N, तो देखो ये क्या है, इसका एसआरपी है। तो इसकी एसआरपी वैल्यू मान लो होती है minus zero point seven six volt, ठीक है। तो ये वैल्यू कहाँ से ही मैं आपको सिखाऊंगा, मैंने ये लिख तो दिया, हम पता नहीं कर सकते, बट एक्चुअली हम पता कर सकते हैं, हमारे पास एक टेक्निक है उसके थ्रू हम बात करेंगे। तो हमें जिंक का एसआरपी मिल गया माइनस पॉइंट सेवन सिक्स, तो ये इसका एसआरपी है। अगर आप जिंक का एसओपी लिखना चाहते हो, एसओपी ऑफ जिंक यानी E naught Z N changes to Z N two plus, तो उसकी वैल्यू सिंपली कितनी हो जाएगी, plus zero point seven six volt. ठीक, तो आपको टर्म देखकर ही समझ में आना चाहिए कि वो एसआरपी है या फिर वो एसओपी है, और एक एलिमेंट के लिए हम एसआरपी और एसओपी में इस तरह से रिलेशन लिख सकते हैं। एक चीज। दूसरी एक और इंपॉर्टेंट चीज पे आप ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, Electrode Potential. आगे चल के आप एक और चीज सीखोगे, ईएमएफ।
Electrode potential कैसी प्रॉपर्टी है? Is an intensive property. कैसी प्रॉपर्टी है? इंटेंसिव प्रॉपर्टी है। तो अगर, अगर आप रिएक्शन को, जैसे मान लो मैं आपके सामने लिख के दिखाता हूं कि ये रिएक्शन है Zn solid, ठीक है, Zn solid changes to Zn2 plus plus two electron. बताओ ये रिडक्शन को शो कर रहा है या ऑक्सीडेशन को? तो देखो दिख रहा है आपको, ये ऑक्सीडेशन को शो कर रहा है। तो इस रिएक्शन का जो ऑक्सीडेशन, देखो इसमें ना कई चीजें होती है, आप धीरे धीरे सीखोगे यूज करते करते। मैं आपको एक एक चीज बताता हुआ चल रहा हूं। तो पहले तो मैं इंटेंसिव प्रॉपर्टी की बात कर लेता हूं। तो इसका जो ऑक्सीडेशन पोटेंशियल है वो आपने देखा कितना है, 0.76 वोल्ट है, है। अब आप क्या करो, अब आप इस रिएक्शन को 2 से मल्टीप्लाई करके लिख दो। मतलब इस रिएक्शन को आप ऐसे लिख दो, 2 Zn solid gives 2 Zn2 plus aqueous और प्लस साथ में यहां पे क्या लगा दो, 4 इलेक्ट्रॉन्स। तो अब बताओ इसका नया ई नॉट ऑक्सीडेशन कितना हो जाएगा? तो कितना भी नहीं होगा, उतना ही रहेगा। मतलब आप अगर एक रिएक्शन को किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर रहे हो या किसी नंबर से डिवाइड कर रहे हो तो उसकी ई नॉट वैल्यू पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये ध्यान रखना। Electrode potential कैसी प्रॉपर्टी है? एक इंटेंसिव प्रॉपर्टी, और intensive properties amount of substance पर डिपेंड नहीं करती है। तो अगर आपने रिएक्शन को किसी नंबर से मल्टीप्लाई कर भी दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके ई नॉट में कोई चेंज नहीं आएगा, ये आप ध्यान रखना। मैंने 2 से किया, आप 2 से डिवाइड कर दो, आप 3 से मल्टीप्लाई कर दो, ई नॉट वैल्यू उतनी ही रहेगी। थर्ड चीज आप देखें, एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज जो आपसे कह रहा था, अगर आपको कुछ भी स्पेसिफाइड नहीं है, if nothing is specified, if nothing is specified then, then E naught value, then E naught value is taken as SRP. For example, मैंने आपसे कहा, देखो मैं लिखने के अलग-अलग तरीके सिखाता हूं आपको। एक तो मैंने लिखा ऐसे, Zn2 plus aqueous plus 2 electron gives Zn solid, और इसके आगे मैंने लिख दिया E naught is equals to minus zero point seven six volt. तो आपको दिख रहा है, ये देखो कैसी रिएक्शन है, ये एक रिडक्शन रिएक्शन है। इसका मतलब ये जो वैल्यू दी हुई है ये कैसी वैल्यू है, SRP वैल्यू है। मान लो मैंने आप सामने ऐसा लिख दिया, Cu solid gives Cu2 plus aqueous plus 2 electron, और इसके साथ में लिख दिया E naught is equals to minus point three four volt. Sorry, तो ये दिख रहा है कि ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। इसका मतलब ये जो वैल्यू है ये आपकी कौन सी वैल्यू है, SOP वैल्यू है। कौन सी वैल्यू है, SOP वैल्यू है। लेकिन मैं चलते फिरते ऐसे लिख दूं कि E naught for Fe is Minus zero point five two volt. अब मुझे किसी ने बताया नहीं कि ये एसआरपी है या एसओपी है, कोई रिएक्शन भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो अगर कुछ भी नहीं बोला है और सिर्फ ई नॉट बोल दिया है तो मैं इसको क्या करूंगा, एसआरपी मानकर चलूंगा। क्या मानकर चलूंगा, एसआरपी मानकर मैं इसको चलूंगा। तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, Electrode Potential को डिफाइन करते हैं एसआरपी एसओपी में। और ये कुछ छोटी-छोटी लेकिन बड़ी इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको Electrode Potential के बारे में पता होनी चाहिए। चलिए, Electrode Potential क्या होता है ये डिफाइन कर दिया, कितने टाइप का होता है ये डिफाइन कर दिया, और इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें भी आपने सीख ली है। इसके बाद चलता हूं मैं आगे और हम एक और चीज सीखने वाले हैं जिसे हम चैप्टर बहुत काम मिलेंगे। इसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या फिर EMF of Cell. तो देखो आप सभी जानते हो, फिजिक्स में भी आप लोग सुनते हो इस नाम को, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। इलेक्ट्रो को, इलेक्ट्रॉन को मूव करवाने के लिए जो फोर्स लगाना पड़ता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। ये काम आप वोल्टेज लगा के करते हो। आपने मान लो 2 वोल्ट का वोल्टेज लगाया किसी इलेक्ट्रॉन पे तो वो मूव करेगा, और आपने 20 वोल्ट का लगाया तब भी वो मूव करेगा। फर्क इतना होगा कि 20 वोल्ट के केस में उसकी एनर्जी क्या होगी, ज्यादा, जबकि 2 वोल्ट के केस में उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होगी, कम होगी। तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स को हम सिंपली क्या बोल सकते हैं, ये आपके पास वो वोल्टेज है, ठीक है, जो इलेक्ट्रॉन को मूव करवाने के काम में आता है। किसी काम में आता है, इलेक्ट्रॉन को मूव करवाने में, ठीक। तो ईएमएफ क्या होती है, अगर मैं ईएमएफ की डेफिनेशन लिखने चलूं, वैसे तो कुछ काम नहीं आएगी बट लिख लेते हैं। EMF is basically, basically the tendency of the tendency of a cell, या टेंडेंसी आप लिखो ability, ability of a cell to push electrons in an external circuit. एक एक्सटर्नल सर्किट में इलेक्ट्रॉन्स पुश करने की एबिलिटी। भाई सिंपल सी बात है, आप बैटरी यूज ही क्यों करते हो, ये एक सर्किट है, रेजिस्टेंस है, यहां पर आपने बैटरी लगाई, तो इस बैटरी का काम क्या है, बैटरी से इलेक्ट्रॉन निकल के जाएंगे और इस सर्किट के अंदर फ्लो होंगे, करंट फ्लो होगा जो अपना काम करेगा। तो जिस सेल की इलेक्ट्रॉन्स को पुश करने की एबिलिटी जितनी ज्यादा, ऑब्वियसली उसका ईएमएफ भी क्या होगा, उतना ही ज्यादा। तो ये तो हुआ literal meaning of electromotive force, ठीक है, समझ लिया, क्या ही फर्क पड़ता है। मेन चीज ये है कि हम ईएमएफ कैलकुलेट कैसे करते हैं। तो आपको पता है, आप फिजिक्स में कई बार यूज कर चुके हो। बताओ अगर मैं आपको ऐसा एक सेल बना के दे दूं कि लो भैया ये एक सेल है, यहाँ पे दो टर्मिनल लगे हुए हैं, एक कैथोड है और एक एनोड है, एक पॉजिटिव टर्मिनल, नेगेटिव टर्मिनल। मैं आपसे पूछूँ क्या आप मुझे इसका ईएमएफ बता सकते हो, तो आप कैसे बताओगे इसका ईएमएफ? आपके पास दुनिया के सारे संसाधन अवेलेबल हैं, जो भी डिवाइस आपको चाहिए नापने के लिए, क्या करोगे आप इसका ईएमएफ निकालने के लिए? बता सकते हो आप लोग मुझे?
सर कैथोड और एनोड के बीच में जो पोटेंशियल।
हाँ, वेरी गुड। आप क्या करोगे, कैथोड और एनोड के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस पता कर लोगे वोल्ट मीटर से, है ना, या पोटेंशियोमीटर से, किसी से भी कर सकते हो ना। वैसे दोनों का काम अलग अलग होता है, ये भी आप जानते हो, डिस्कस भी करेंगे हम। बट बेसिकली आपने जवाब क्या दिया कि इन दोनों के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस निकाल लोगे, वही क्या हो जाएगा इसका ईएमएफ। तो एग्जैक्टली यही ईएमएफ की डेफिनेशन होती है। एक्चुअली यहाँ पर दो टर्म होते हैं, कितने टर्म होते हैं? दो। तो जरा ध्यान से देखें, दोनों टर्म्स का थियोरेटिकल सिग्निफिकेंस अलग अलग है, लेकिन न्यूमेरिकली हम दोनों को सेम लेकर चलेंगे इस चैप्टर में। एक तो होता है आपके पास EMF of Cell, एक टर्म, और जो दूसरा टर्म होता है उसे हम बोलते हैं सेल पोटेंशियल। सेल पोटेंशियल। तो देखिए पहला EMF of Cell क्या होता है? EMF of cell is basically the potential difference, potential difference when, when the cell is not in use. जब सेल काम नहीं आ रहा है तो उसके बीच, उनके जो कैथोड एनोड उनके बीच का पोटेंशियल डिफरेंस। थोड़ी अजीब सी बात है, सेल काम नहीं आ रहा और पोटेंशियल डिफरेंस भी निकाल रहे हो। हाँ, अभी मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा कैसे होता है। या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो, the potential difference between cathode, है ना, या लिख लेना बिटवीन कैथोड एंड एनोड, यहां पर भी potential difference between cathode and anode when the cell is not in use, between cathode and anode when, when no current is withdrawn, no current is withdrawn from the cell. तो जब सेल से कोई करंट विड्रॉ नहीं हो रहा है उस टाइम पर जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसे हम लोग क्या बोलेंगे, EMF of Cell बोलेंगे। वहीं अगर हम यहां पर आए सेल पोटेंशियल, तो सेल पोटेंशियल क्या होता है? Cell potential will be the potential difference between cathode and anode, cathode and anode when the cell is working. तो जब आपका सेल काम कर रहा है उस टाइम पर कैथोड और एनोड के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सेल पोटेंशियल बोलते हैं। तो वर्किंग कब करता है कब नहीं करता वो आप थोड़ी देर में भी सीखने वाले हो, थोड़ा सा पेशेंस रखो। एक चीज तो आप ये ध्यान रखना, और दूसरी चीज आप ये ध्यान रखना कि न्यूमेरिकली Numerically both are taken to be same. Although अलग अलग होते हैं, पर हमारे पास क्वेश्चन में कई बार वो EMF बोल देगा, कई बार वो सेल पोटेंशियल बोल देगा, आपको दोनों को ही न्यूमेरिकली क्या लेकर चलना है, सेम लेकर चलना है। तो थियोरेटिकली कोई आपसे पूछता है तो हाँ बिल्कुल दोनों अलग अलग हैं, लेकिन न्यूमेरिकली आप दोनों की वैल्यू क्या लेकर चलोगे, सेम लेकर चलोगे। तो अब ध्यान दें, अगर मुझे किसी भी सेल का EMF निकालना है, EMF of Cell, तो उसका एक सिंपल सा फॉर्मूला बन गया E cathode minus E anode. यही तो बोला हमने, potential difference between cathode and anode. अब आप समझो, जब आप पोटेंशियल डिफरेंस निकाल रहे हो तो दोनों पोटेंशियल सेम होने चाहिए, या तो दोनों ही ऑक्सीडेशन पोटेंशियल हो या फिर दोनों ही रिडक्शन पोटेंशियल हो। थोड़ा चेंज आता है, तो आप ध्यान रखना, जब आप ये फॉर्मूला यूज कर रहे हो तो ये और ये दोनों ही कौन से पोटेंशियल होंगे, रिडक्शन पोटेंशियल होंगे। कौन से पोटेंशियल होंगे, रिडक्शन पोटेंशियल होंगे। सिमिलरली अगर आप, ये तो EMF of Cell है, इसे हम लिखेंगे ई सेल, यहां लिख रहा हूं, आप साइड में लिख लेना ई सेल, यहां पे लिख लेना ब्रैकेट लगा के। वहीं पर दूसरा टर्म बनता है standard EMF of cell. Standard EMF of cell वो कितना होगा, ई नॉट सेल होगा। और जो ई नॉट सेल है उसकी वैल्यू किसकी इक्वल होगी, उसकी value E naught of cathode minus E naught of anode के इक्वल होगी। और, और यहां पर जो आप वैल्यू यूज कर रहे हो, अगेन ये सिर्फ और सिर्फ कौन सी वैल्यूज होनी चाहिए, एसआरपी वैल्यूज होनी चाहिए। कौन सी वैल्यूज होनी चाहिए, एसआरपी वैल्यूज होनी चाहिए। चलिए, तो यह ध्यान रखें, आप जब भी ये फॉर्मूला यूज करोगे यहां पर दोनों जगह आप एसआरपी वैल्यूज ही यूज करोगे। देखो कुछ और छोटे छोटे वेरिएशंस, अलग अलग बुक्स, अलग अलग लोग अलग अलग मेथड यूज करते हैं। और अगर हम आईयूपीएसी कन्वेंशन के हिसाब से चलें तो आईयूपीएसी भी यही आपको कहता है कि आप ई नॉट सेल का ये फॉर्मूला यूज करो, E naught cathode minus E naught anode, और ये सभी एसआरपी वैल्यूज है। अब आप देखो, अगर आप नहीं यूज करना चाहते हो ये फॉर्मूला तो इसके और फॉर्मूले बन सकते हैं, इसी के ट्रांसफॉर्मेशन है। तो एक फॉर्मूला तो हो गया E naught cathode minus E naught anode, वहां पर ये भी एसआरपी वैल्यू है और ये भी एसआरपी वैल्यू है। अब आप बोलो नहीं, एनोड पर तो ऑक्सीडेशन होता है, मैं एसआरपी वैल्यू क्यों यूज करूं, मैं तो एसओपी यूज करूंगा। ले भाई तू एसओपी यूज कर ले, किसने मना किया, स्वतंत्र भारत में जीरो, जो मर्जी हो यूज करो। तो अगर मैं एसओपी वैल्यू यूज करना चाहता हूं तो बताओ मैं एसआरपी जगह माइनस एसओपी लिखूंगा, तो आपको ई सेल का एक और E naught cell, E naught cell का एक और फॉर्मूला मिल जाएगा, E naught of cathode plus E naught of anode. अब आपको खुद समझ में आना चाहिए कि यहां पर ये तो इसकी एसआरपी वैल्यू है और ये इसकी एसओपी वैल्यू है।
तो आपकी इच्छा है, आपको जो फॉर्मूला अच्छा है लगता है वो यूज़ करें। मैं तो यही यूज़ करूंगा और यही रिकमेंड करूंगा। और ध्यान रखना, यूज़ कर, वो तो यहाँ पर भी होगा कन्फ्यूजन, कोई बड़ी बात नहीं है। आप इसको यूज़ करना शुरू करोगे यहाँ पर भी प्रॉब्लम आती आती है। तो मेन चीज़ ये है, आप फॉर्मूला ये यूज़ करो, ई नॉट सेल क्या होता है, E naught of cathode minus E naught of anode. बस ये ध्यान रखना, यहाँ पर कैथोड के लिए भी एस आर पी और एनोड के लिए भी एस आर पी ही यूज़ करना है। ऑल्दो आपको ऐसा लगेगा कि एनोड पर तो ऑक्सीडेशन हो रहा है, एस ओ पी यूज़ करना चाहिए, वो कर सकते हो, फॉर्मूला आपका बदल के ऐसे आ जाएगा। तो अगर आप ये यूज़ करना चाहते हो ये करो, मैं तो एस आर पी ही यूज़ करता आया हूँ, वो ही यूज़ करता रहूँगा, क्योंकि आगे चल के मुझमें प्रॉब्लम नहीं है। ये तो आदत है, थोड़े दिनों में बन जाएगी एक दो लेक्चर के बाद, ठीक है, तो आप छोड़ दोगे, बट और चीज़ें करने के लिए आपके लिए वो फॉर्म ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है।